कहने को तो हर इंसान जन्म से ही एक्टर होता है, लेकिन फिल्मों, सीरियल्स में काम करने के लिए ऐसी बहुत सी टेक्निकल बातें होती हैं जिन्हें सीखना और समझना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि कैमरे के सामने एक्टिंग करना मानो लोहे के चने चबाना होता है। अक्सर लोगों को ये भ्रम होता है कि फिल्मों में एक्टिंग करना मतलब डायलॉग याद करके सुना देना काफी होता है, लेकिन हकीकत में बिल्कुल इसके विपरीत होता है। एक्टिंग करते वक्त हमें improvisation, imagination, observation, voice modulation, body language, face expression जैसी बातों पर भी बहुत वर्कआउट करना पड़ता है, जिनके बिना अच्छी एक्टिंग कर पाना मानो एक ख्वाब के समान होता है। ये सब चीजें हम घर बैठकर किताबों में पढ़कर नहीं सीख सकते। वो कहते हैं ना, गुरु बिना ज्ञान नहीं मिल सकता। ये सब बातें हम एक्टिंग के गुरु के सानिध्य में, मतलब उनकी अंडर गाइडेंस में ही रहकर जल्दी से जल्दी सीख सकते हैं, वो भी प्रैक्टिकल के साथ। ये सभी बातें थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल दोनों स्वरूपों में करने को मिलती है। यहाँ आपको सभी प्रकार के इमोशंस जैसे गुस्सा, भय, चिढ़ना, अपमान, खुशी, दुख, सरप्राइज, योग्यता, अयोग्यता, अकड़ना, शांति, इच्छा, जेन्युइननेस जैसे इमोशन पर बाकायदा प्रैक्टिकल प्रैक्टिस करने का मौका मिलता है। यहाँ अनेक प्रकार के एक्सरसाइज, मोनोलॉग्स और सीन के जरिए आप इन सभी भावों पर जीत हासिल कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ आपको निरंतर प्रैक्टिस करने के मौके मिलते हैं, जिससे आपके अंदर की खामियां होती हैं वो धीरे-धीरे दूर होने लगती हैं। एक्टिंग क्लास में आपको अलग-अलग किरदार निभाने के अवसर मिलते हैं, जिससे आपके अंदर काफी कॉन्फिडेंस बढ़ने लगता है। दोस्तों, हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि एक्टिंग दो चार दिनों में नहीं आती, ये तो निरंतर चलने वाला प्रयास है। जैसे-जैसे हमारे अंदर का कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे हम बेहतर एक्टिंग करने में हमें कामयाबी मिलती जाएगी। अक्सर नए कलाकार ये सोचते हैं कि हम ऑडिशन देते देते ही एक्टिंग सीख जाएंगे, लेकिन उनका ये सोचना एकदम गलत है, क्योंकि गलत सीखने से कामयाबी हासिल नहीं होती, बल्कि उल्टा उसका कॉन्फिडेंस ही कम होता है। वो लोग बेकार डायलॉग डिलीवरी, गलत शब्दों का उच्चारण, बिना किसी भाव के डायलॉग बोलने में ही अपनी शान समझते हैं। लेकिन ये धारणा उस वक्त चूर चूर हो जाती है जब कोई काबिल डायरेक्टर उन्हें उनकी गलतियों का एहसास कराकर उन्हें आईना दिखाता है। तब उन्हें एहसास होता है कि हम कितना गलत थे जो बिना एक्टिंग की बारीकियों को सीखे इतने दिनों तक बस यूं ही दर पर दर ऑडिशन देते हुए घूमते रहे। लेकिन अगर वो लोग उतना या शायद उससे भी कम वक्त एक्टिंग की बारीकियां सीखने में देते तो यकीनन उन्हें diction, improvisation, imagination, observation, voice modulation, body language, face expression, शर्माना, घबराना, झिझकना, अटक अटक कर बोलना जैसी सारी कमजोरियां दूर हो सकती हैं और उन्हें अलग-अलग भावों को इमोट करना आ सकता है। एक्टिंग के निरंतर प्रयास से आपको अपने अंदर की सभी पॉजिटिव और नेगेटिव शक्तियों का आभास होने लगता है और आप धीरे-धीरे अपनी इच्छा शक्ति को बढ़ाते चलेंगे और नेगेटिव शक्तियों को रिमूव करते जाएंगे। इसीलिए एक्टिंग करने से पहले एक्टिंग सीखना बहुत जरूरी है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।